हाँ जी, DTA BHAGALPUR बैक, हाँ फैन से आ गया। चलिए देखिए अट्ठाईस जुलाई 2013 का दस प्रश्न देखे थे कल, अब देखिए ग्यारहवा नंबर प्रश्न से कहता है डैश के अतिरिक्त बुद्धि के निम्नलिखित पक्षों को स्टर्नबर्ग के त्रितंत्र सिद्धांत में संबोधित किया गया है। साहब त्रितंत्रीय सिद्धांत यानी स्टर्नबर्ग महोदय ने बताया ए सी सी क्या एनालिटिकल बुद्धि पाई जाती है, क्रिएटिव बुद्धि पाई जाती है, कंटेक्सचुअल बुद्धि पाई जाती है, है ना। <clears throat> तो देखिए कंटेक्सचुअल, क्रिएटिव और एनालिसिस यानी विश्लेषणात्मक बुद्धि, सृजनात्मक बुद्धि, संदर्भगत बुद्धि। तो किसके त्रितंत्र मतलब डैश के अतिरिक्त, किसके अतिरिक्त बुद्धि के निम्नलिखित पक्षों को स्टर्नबर्ग के त्रितंत्र सिद्धांत में संबोधित किया गया है? आनुभाविक बुद्धि तो है ही, संदर्भगत बुद्धि भी है, साथ ही साथ अवयवभूत बुद्धि भी होगी। क्या है? एनालाइसिक, एनालिसिक, एनालिटिकल, एनालिटिकल एनालिसिस वाली बुद्धि यानी विश्लेषणात्मक बुद्धि, क्रिएटिव बुद्धि। तो क्या अनुभाविक, जिसे हम कहेंगे सृजनात्मक बुद्धि, और कंटेक्सचुअल अर्थात संदर्भगत बुद्धि कौन नहीं है, किसके अतिरिक्त पूछा जा रहा है, तो सामाजिक के अतिरिक्त, यही तो उत्तर हो जाएगा। थ्री नंबर माने किसको छोड़कर, तो थ्री नंबर को छोड़कर, और थ्री नंबर उत्तर। हावर्ड गार्डनर का बुद्धि का सिद्धांत डैश पर बल देता है। देखिए साहब, हावर्ड गार्डनर बहुबुद्धि का सिद्धांत, मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी है ना, तो प्रत्येक व्यक्ति की विलक्षण योग्यताओं पर बल देता है, प्रत्येक व्यक्ति की विलक्षण योग्यताओं पर देता है बल। प्रत्येक व्यक्ति में कई योग्यताएँ पाई जाती हैं, जैसे संगीतात्मक बुद्धि, भाषिक बुद्धि, यांत्रिक बुद्धि, गतिक बुद्धि। साथ ही साथ बातें करें तो अंतराव्यक्तिक और अंतःव्यक्तिक, इंट्रापर्सनल, इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस, आध्यात्मिक बुद्धि, प्राकृतिक बुद्धि, है ना साहब, आठ प्रकार की। और 2002 2004 में और बढ़ी तो 10 प्रकार की बुद्धि। मतलब प्रत्येक व्यक्ति में विलक्षण योग्यताएँ बुद्धि की अन्य अन्य या एक ही व्यक्ति में कई सारी योग्यताएँ पाई जाती हैं। यही तो है बहुत सारी यानी बहुबुद्धि का सिद्धांत। और फोर नंबर उत्तर होगा।
थ, फ, च ध्वनियाँ हैं। लीजिए साहब, ये ध्वनियाँ हैं तो ध्वनियाँ है तो स्वनिम है, फोनीम है। ध्वनि जैसे आ गया तो फोनीम, फोन, मैंने स्टडी ऑफ़ साउंड। और यदि पूरा शब्द लिखा रहता है तो रूपीम जाते, मॉर्फीम। यहाँ तो उत्तर एक नंबर होगा। कक्षा में जेंडर रूढ़िबद्धता, माने जेंडर बायस जो है, लिंग रूढ़िवादिता से बचने के लिए एक शिक्षक को, माने जेंडर भेदभाव नहीं करना है, इसके लिए क्या कीजिएगा? जोखिम उठाने के निर्भीक बनाने, निर्भीक बनाने, इससे से क्या हो जाए, लड़के लड़की को एक साथ अपारंपरिक भूमिका में रखना चाहिए। अपारंपरिक यानी परंपरा से जो चला आ रहा है पद्धति, यानी रूढ़िवादिता वाला, जेंडर बायस वाला, उसको दूर करते हुए हम्म, एक साथ भूमिकाओं में रखना चाहिए। बहुत अच्छी बात है। अपारंपरिक दिया गया है ना, यही पारंपरिक रहता, यानी परंपरा से जो पद्धति चली आ रही है, लड़की जींस नहीं पहन सकती है, लड़की गृह विज्ञान लेगी, लड़की जो है साइंस नहीं पढ़ेगी, लड़कियों को साइकिल चलाना मना है, ये सब परंपरा से चला आ रहा है, पारंपरिक। और अपारंपरिक यानी मॉडर्न एज की रूप में आप समझ लें तो दो नंबर उत्तर नहीं हो जाएगा। और राम खेलावन जी, चलिए बाकी तो आप खुद समझदार हैं, ये इतना समझदार कोई होता है? अच्छा लड़का, अच्छा, ये तो लिंगे पूर्वाग्रह कर रहा है, कुश्ती में भाग ले लड़कियों को निरुत्साहित, माने लड़का खाली कुश्ती में भाग लेगा तो ये भी गलत। ये तो लिंग रूढ़िवादिता, जेंडर बायस को बढ़ा रहा है। पहला विकल्प, तीसरा, चौथा, और कौन बेहतरीन पॉजिटिव रूप में लेंगे तो टू नंबर। विद्यालय को किसके लिए व्यक्तिगत विभिन्नता, देखिए पर्सनल इंडिविजुअलिटी फ्रांसिस गाल्टन ने दिया। व्यक्तिगत विभिन्नता क्या है? प्रत्येक व्यक्ति का रूप, रंग, स्वभाव, फिंगरप्रिंट, आँखों की पुतली का अलग होना, सोचने का ढंग अलग होना, प्रत्येक व्यक्ति का अलग होता है साहब। तो एक शिक्षक वही है बेहतरीन जो व्यक्तिगत विभिन्नता का ख्याल रखते हुए शिक्षण का कार्य का अनुपालन करे। तो व्यक्तिगत विभिन्नताओं को पूरा करना चाहिए कैसे? अनुभूति करा के नहीं, मध्य खाई कभी नहीं कम कर सकते। ये मध्य खाई कम करके कभी भी खाई को कम नहीं किया जा सकता है। व्यक्तिगत विभिन्नता तो वरदान है साहब। एक बच्चे को दूसरे बच्चे से बात करना क्यों अच्छा लगता है? क्योंकि उसमें कुछ अलग है। नहीं, तुमसे मिलना, तुमसे बातें करना बड़ा अच्छा लगता है। क्यों अच्छा लगता है? अरे वो विभिन्न है, कुछ अलग है हमसे। एक जैसा हो जाएगा तो नीरस होगी दुनिया, निरुत्साहित हो जाएगा। चलिए, खाई को कोई कम नहीं कर सकता है, यानी व्यक्तिगत विभिन्नता को कम नहीं किया जा सकता है। निष्पादन और योग्यता को समान करने, नहीं, सब में अलग अलग प्रकार का होता है, समान कैसे कर सकते हो आप? तीसरा विकल्प ही कटेगा, यह समझने क्या शिक्षार्थी सीखने के योग्य या अयोग्य है।
व्यक्तिगत विभिन्नता मतलब योग्यता है या अयोग्यता है, यह हो जाएगा हमारा उत्तर। मतलब कहाँ तक योग्य है बच्चा, बच्चे में क्या प्रॉब्लम है नहीं है, सारी चीज़ों को समझने में मदद करता है कौन, व्यक्तिगत विभिन्नता। लीजिए सोलह नंबर, शिक्षार्थियों में व्यक्तिगत विभिन्नता पर्सनल इंडिविजुअलिटी को संबोधित करने के लिए एक विद्यालय किस प्रकार का सहयोग उपलब्ध करवा सकता है? किस प्रकार का सहयोग? तो सभी शिक्षार्थी के लिए समान स्तर नहीं साहब, अलग-अलग प्रकार का व्यक्तिगत विभिन्नता आ गया तो अलग-अलग प्रकार का रुचि होगा। किसी को फटलका जींस पसंद पसंद है पहनना, और किसी को फॉर्मल वाला पैंट, है ना जी। तो एक प्रकार का उसी प्रकार पढ़ने लिखने में भी नहीं होगा, भोजन में बहुत होता ही नहीं है तो फिर यानी किसी क्षेत्र में नहीं साहब, अलग-अलग होगा, विविध होगा। बाल केंद्रित पाठ्यचर्या का पालन, यानी कि बाल केंद्रित चाइल्ड सेंटर्ड का वकालत करता है, एडवोकेटिंग करता है कौन, व्यक्तिगत विभिन्नता। बहुत अच्छी बात है। और शिक्षार्थियों को सीखने के अनेक अवसर उपलब्ध कराना कितनी बेहतरीन बात है दोस्त। टू नंबर उत्तर होगा। शिक्षार्थियों में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समाप्त करने, यार कोई समाप्त नहीं कर सकता व्यक्तिगत विभिन्नता। एक बात बताइए, फिंगरप्रिंट सबका खत्म कर सकते हैं आप? हाँ, आंखों की पुतली, लिखने का ढंग, तौर तरीका, बोल चाल का तरीका, तो समाप्त कैसे करेंगे? खाई को कम कैसे करेंगे? यह करना हमारा लक्ष्य नहीं है। धीमी गति से सीखने वाले शिक्षार्थियों को विशेष विद्यालय में भेजना, यार समावेशी कक्षा में सबको एक ही छत के नीचे पढ़ाना है। धीमी गति से सीखे कि बच्चा घपाक घपाक, यानी कि विशिष्ट बच्चा जो है, जो सृजनात्मक हो, प्रतिभाशाली बच्चा, उसको भी एक ही छत के नीचे पढ़ाना, अलग से स्कूल नहीं भेजना है। चलिए दो नंबर उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, सतत और व्यापक मूल्यांकन पर बल देता है। लीजिए, कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन किस पे बल देता है? तो किस पे बल देगा? सब बच्चे का विकास हो, हाँ, प्रगति पत्र को अवलोकन, रिकॉर्ड को सुधारा जाए। थ्री नंबर पॉजिटिव। नेक्स्ट, विद्यालय आधारित आकलन, यानी स्कूल बेस्ड इवैल्यूएशन जो होता है, स्कूल बेस्ड असेसमेंट, यानी विद्यालय में ही होनी चाहिए परीक्षा, आकलन वगैरह। क्योंकि साल भर जिस शिक्षक ने पढ़ाया वही ना बेहतरीन ढंग से अपने बच्चों को ट्रीट कर पाएगा, टेस्ट ले पाएगा। और दूसरे जगह बोर्ड परीक्षा हो गया, अब बताइए वो कभी पढ़ाया भी नहीं है दूसरे शिक्षक जी, तो वो कैसे भला एसेस कर पाएंगे, आकलन कर पाएंगे बेहतरीन तरीके से। तो विद्यालय आधारित आकलन माने जो एक्वेंटेड सराउंडिंग होता है, एनवायरनमेंट होता है, यानी परिचित वातावरण में अधिक सीखने में बच्चों की, शिक्षार्थी की मदद करते हैं। फोर नंबर, यस। नेक्स्ट, सीखने की तत्परता की ओर संकेत करती है। सीखने की तत्परता, यार सीखने थॉर्नडाइक का तत्परता का नियम थॉर्नडाइक ने भी दिया है ना, थ्योरी ऑफ रेडीनेस। शिक्षार्थियों का सामान्य योग्यता स्तर, सामान्य योग्यता स्तर नहीं, सीखने के सात्यातिक, सात्यात्यक माने लगातार, कंटिन्यूअस, सतत रूप से मैं शिक्षार्थियों का वर्तमान संज्ञानात्मक स्तर, यानी वर्तमान रूप में बच्चे का संज्ञान का स्तर क्या है, तत्पर है कि नहीं है बच्चा। थ्री नंबर उत्तर होगा दोस्त, ये थॉर्नडाइक में नहीं घुस जाइएगा। सीखने के कार्य की प्रकृति को संतुष्ट करना नहीं। नेक्स्ट, एक शिक्षिका की कक्षा में कुछ शारीरिक विकलांगता वाले बच्चे, शारीरिक रूप से विकलांग है, ठीक है साहब, तो देखो आप, तो क्या सबसे उचित स्टेटमेंट होगा, आप क्या कहोगे कि जहां पर बच्चे में हीन भावना ग्रसित थोड़ा कम होगा, है ना। पोलियोग्रस्त बच्चे अब एक गाना प्रस्तुत करेंगे, कितनी घटिया बात है, बच्चों को संबोधित कर रही है शिक्षिका कि पोलियोग्रस्त बच्चे माने जो लेंगड़ो है, हाँ वो गाना प्रस्तुत करेंगे, गलत। पहिया कुर्सी वाले बच्चे हॉल में जाने के लिए अपने समवयस्क साथी मदद से बच्चों की मदद ले सकते हैं। कौन? पहिया कुर्सी वाले बच्चे, इसको भी गलत मानेंगे, मैंने बच्चा जो है ना व्हील चेयर मतलब लंगड़ा वगैरह है। शारीरिक रूप से असुविधाग्रस्त बच्चे, देखिए सुशोभित शब्द में प्रयोग कर रहा है तीसरा नंबर कि शारीरिक रूप से असुविधाग्रस्त बच्चे, ऐसा नहीं पहिया कुर्सी वाला, रे चश्मुलिया वाला बच्चा, रे अनहड़ बच्चा, पोलियोग्रस्त बच्चा, ऐसी भाषा नहीं है, सुशोभित भाषा का प्रयोग है ताकि बच्चे डिप्रेस्ड नहीं होंगे, में ही कोई वैकल्पिक गतिविधि कर सकते हैं, अन्य एक्स्ट्रा करिकुलम, एक्स्ट्रा एक्टिविटी करवाया जा सकता है, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। और फोर नंबर कहता है मोहन खेल के मैदान में जाने के लिए आप अपनी बैसाखियों का प्रयोग क्यों नहीं करते, मतलब बच्चा लंगड़ा है इसलिए उसको बैसाखी बोला जा रहा है, बैसाखी देने के लिए बात कहा जा रहा है, तो यह भी तो पूर्वाग्रह से लैस होगा ना, इसीलिए यह भी गलत। और थ्री नंबर हमारा उत्तर हो जाएगा। चलिए, माने सुशोभित कौन सा है, सम्मानजनक कौन सा शब्द है, ऐसा शब्द जो है ना, ताकि शिक्षक वैसा प्रयोग करें और बच्चों में डिप्रेस्ड, हीन भावना भी ग्रसित न हो, है ना साहब। चलिए मिलते हैं तब। ए बुचिया माई, बुचिया माई बोलते हैं, ए बुच्ची जी, हाँ अच्छा अंगूरी जी चलते हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब ग्रुप में भेजिए तनी, हाँ दोस्त please help to other friends. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम।